Hello everyone, welcome you all to Mission Competition. जैसा कि आप सभी जानते हैं हमारा लुसेंट का सीरीज़ चल रहा है। लुसेंट सीरीज़ में हमने प्रीवियसली जो कंप्लीट किया है पेज नंबर 41 टू 50 हमने कंप्लीट किया था, और आज का जो सीरीज़ है वो होगा पेज नंबर 51 टू 60। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने प्रीवियस हमारे वीडियोस देखे हैं, नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में आपको सारे वीडियोज़ के लिंक मिल जाएंगे। चलिए बिना देरी के आज का हम ये सेशन स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आज का क्वेश्चन नंबर 1, भारत भारतीयों के लिए है, यह नारा किसके द्वारा दिया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, आर्य समाज के द्वारा भारत भारतीयों का है यह नारा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं हम, निम्नलिखित में से किसे हर्मिट ऑफ शिमला के नाम से जाना जाता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एओ ह्यूम। तो एओ ह्यूम को हर्मिट ऑफ शिमला के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 3, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बदरुद्दीन तैयब जी जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। आपको ये आंसर करना है कमेंट बॉक्स में कि बदरुद्दीन तैयब जी भारतीय मुस-, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जब अध्यक्ष बने थे किस ईयर में बने थे, ईयर आपको ये मेंशन करना है कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत-, असत्य है? करेक्ट आंसर है option नंबर बी, Sharda Sadan Mahatma Gandhi. तो बाकी सारे के सारे सही हैं, यानी विश्व भारती र-, रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा, बालिका विद्यालय ये ज्योतिबा फूले ने इन्होंने बनवाया, इंडियन लीग ये शिशिर कुमार घोष ने बनवाया, और शारदा सदन जो है ये बनवाया था रामाबाई ने, महात्मा गांधी ने नहीं बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 5, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि statement 1 home rule league एक राजनीतिक दल था, बिल्कुल सही। स्टेटमेंट 2, एनी बेसेंट ने 1916 में मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना की थी, ये भी बिल्कुल सही है। स्टेटमेंट 3 जो यहाँ बोल रहा है इंग्लैंड के तर्ज पर एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना की थी, यहाँ पे ये गलत है। तो स्टेटमेंट 3 हमारा गलत है, बाकी 1 और 2 बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पे एक स्टेटमेंट छोटा सा ये देख लें तो आयरलैंड की तर्ज पे एनी बेसेंट ने और बाल गंगाधर तिलक ने भारत में होम रूल लीग की स्थापना इन्होंने ही की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 6, दयानंद ने सत्यार्थ प्रकाश की रचना मूलतः किस भाषा में की थी? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए, हिंदी में। तो दयानंद ने सत्यार्थ प्रकाश बुक की जो रचना है दयानंद सरस्वती ने, वो उस बुक की रचना हिंदी लैंग्वेज में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 7, निम्न में से कौन सी घटना पहले घटित हुई थी? करेक्ट आंसर है option number D, home rule. Home rule जो इन तीनों में, इन चारों में जो है होम रूल आंदोलन सबसे पहले घटित हुई थी, और इन तीनों का आपको ईयर बताना है कि ये कब कब घटित हुआ था। ये आज का आपका होमवर्क है, ये कमेंट बॉक्स में आपको जरूर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 8, प्रथम गोलमेज सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया?
करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मैकडोनल्ड। मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में फर्स्ट गोलमेज यानी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 9, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पहले अधिवेशन में कितने प्रतिनिधि ने भाग लिया था? करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी 72, 72 पार्टिसिपेंट्स ने फर्स्ट इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था, जो सेशन हुआ था, उसमें पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 10, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? करेक्ट आंसर हमारा option number A Dadabhai Naoroji. Next question की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दिया था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बारदोली की महिलाओं के द्वारा सरदार पटेल को, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 12, भारतीय संघ इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने की? करेक्ट आंसर है option number C Surendranath Banerjee. Surendranath Banerjee ने इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 13, 1930 का शारदा एक्ट द्वारा विवाह के लिए लड़कियों एवं लड़कों की न्यूनतम आयु निर्धारित किया गया था। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 14 लड़कों का, लड़कियों का I mean I am sorry 14 और लड़कों का 18। ये न्यूनतम एज शारदा अधिनियम एक्ट, शारदा विवाह अधिनियम एक्ट के द्वारा ये निर्धारित किया गया था 1930 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 14, किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में शिशुवध प्रतिबंध किया गया था? करेक्ट आंसर है हमारा option number A Lord Irwin के कार्यकाल में शिशुवध को यानी चाइल्ड मैसेकेयर को प्रतिबंधित बैन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, बिंबिसार ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी राजगीर। ये बिंबिसार की राजधानी इसने अपनी बनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, भारत का प्रथम समाचार पत्र कौन सा है? करेक्ट आंसर है option number B Bengal Gazette. Bengal Gazette Bharat का प्रथम समाचार पत्र है और इसको प्रकाशित किया था जेम्स हिक्की ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, निम्न में से किस युद्ध में बाबर में युद्ध में बाबर ने मेद, मेदिनी रॉय को हराया था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी चंदेरी का युद्ध। चंदेरी के युद्ध में बाबर ने मेदिनी राय को हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 18, भारत में सर्वप्रथम प्रेस की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी पोर्टुगीज के द्वारा, पुर्तगालियों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 19, निम्न में से कौन सा आयोग कर्जन से संबंधित नहीं है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बटलर समिति। तो बटलर समिति कर्जन संबंधित नहीं है, ये तीनों कर्जन संबंधित है। सिंचाई आयोग, फ्रेजर आयोग और विश्वविद्यालय आयोग ये कर्जन संबंधित है, और बटलर आयोग जो है इसकी स्थापना लॉर्ड इरविन के कार्यकाल में किया गया था, इसलिए बटलर आयोग लॉर्ड इरविन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 20, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? करेक्ट आंसर हमारा option number D Lord Dufferin. VVI question है, इसको आप लिख लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर से मैं रिपीट करूंगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? Lord Dufferin. नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 21, निम्न में से निम्न कथनों पर विचार करें। करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए, कथन एक और दो। तो कथन एक और दो जो है यहाँ पे क्या बोला जा रहा है ये देख लें। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी, बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूले था, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ स्टेटमेंट थ्री क्या बोल रहा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सबसे युवा अध्यक्ष रास बिहारी घोष थे, ये गलत है। तो यहाँ से रिलेटेड आपके लिए जो एक क्वेश्चन है जो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आपको उसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सबसे युवा अध्यक्ष कौन था, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे अधिक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन संपन्न हुआ था? करेक्ट आंसर है हमारा option number B, Kolkata. Kolkata में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सबसे अधिक अधिवेशन संपन्न हुआ था और यहाँ पे सबसे ज़्यादा मैक्सिमम बार टेन टाइम्स यहाँ पे अधिवेशन का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी, बाल गंगाधर तिलक। ये अपने जीवन काल में कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बन पाए। आपका जो एक आपके लिए क्वेश्चन है, वीवीआई है ये, ये तो लिख ही लें आप, ठीक है। और आपके लिए जो क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु कैसे हुई थी, किस आ, घटना के बाद इनकी मृत्यु हुई थी, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 24, निम्न में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने यह नारा दिया था, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा? करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी, लखनऊ अधिवेशन 1916 में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से कौन सा मिलान गलत है? करेक्ट आंसर है हमारा option number B, Azad Hind Fauj. Azad Hind Fauj यहाँ पे मिलान ये गलत है। बाकी forward bloc Subhash Chandra Bose correct है, हरिजन सेवक संघ महात्मा गांधी करेक्ट है, स्वराज पार्टी मोतीलाल नेहरू ये भी करेक्ट है। आज़ाद हिंद फौज का जो गठन किया था रास बिहारी बोस ने और आज़ाद हिंद सरकार सुभाष चंद्र बोस ने इन्होंने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 26, निम्न में से किसका बचपन का नाम मूल शंकर था? वीवीआई क्वेश्चन है, इसको आप नोट कर लें। करेक्ट आंसर है हमारा option number B, Dayanand Saraswati. Dayanand Saraswati का बचपन का नाम मूल शंकर था। ये पूछा भी गया क्वेश्चन है और ये वीवीआई है, ये आने की पूर्ण संभावना भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, राज कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल किससे समर्पित है? करेक्ट आंसर है option number C, Swami Vivekananda को कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल जो ये बनाया गया स्थान है ये विवेकानंद को, स्वामी विवेकानंद को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 28, मुंबई आईएनएस तलवार के सैनिक द्वारा नौसेना का विद्रोह कब हुआ? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 1946 में मुंबई आईएनएस तलवार के सैनिकों द्वारा नौसेना का विद्रोह किया गया था। क्यों किया गया था, इस रिलेटेड आपको कमेंट बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 29, पुनर्जागरण प्रारंभ हुआ था।
करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इटली से पुनर्जागरण की प्रारंभ हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी, सप्तवर्षीय युद्ध किन दो देशों के बीच हुआ था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इंग्लैंड और फ्रांस के बीच सप्तवर्षीय युद्ध हुआ था। इसका कॉज क्या था ये आपको कमेंट करके जरूर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बोस्टन टी पार्टी घटना कब घटित हुई थी? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए, 1773 में बोस्टन टी पार्टी घटना घटित हुई थी। ये घटित, ये घटना घटित क्यों हुई थी, इस रिलेटेड मैं कुछ आपको बात बता दूं। अमेरिकी, अमेरिका में जो ब्रिटिश कॉलोनीज थी, इसके जो विद्रोह में वहाँ की जो लोकल विद्रोही पार्टियाँ थी, जो लोकल क्रांतिकारी लोग थे, वो बोस्टन बंदरगाह पे जाके अपना विरोध प्रदर्शन करने लगे और बोस्टन बंदरगाह पे जो इंग्लैंड के लदे जहाज थे जिसमें सिर्फ चाय भरा हुआ था, उन सभी को उन्होंने समुद्र में डाल दिया। तो इसलिए मछलियों की पार्टी हो गई, इसलिए इसको बोस्टन टी पार्टी के नाम से जाना जाता है। इसके बारे में अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए आप हमें जरूर कमेंट करें, इसके ऊपर भी हम डिटेल वीडियो जरूर बनाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, अमेरिका की प्रथम लिखित संविधान कब लागू हुआ था? करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी, सत्रह सौ नवासी में अमेरिका में प्रथम लिखित संविधान लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, नेपोलियन ने किस बनियों का देश कहा था? नेपोलियन ने किसे बनियों का देश कहा था? करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी, इंग्लैंड को नेपोलियन ने बनियों का देश कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, वैज्ञानिक समाजवाद के संस्थापक कार्ल मार्क्स किस देश के निवासी थे? करेक्ट आंसर है हमारा option number A, Karl Marx Germany के निवासी थे, ये याद रहे आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, जापान के साम्राज्यवाद का सबसे पहला शिकार कौन सा देश हुआ था? करेक्ट आंसर है option number A, China. China Japan के साम्राज्यवाद का सबसे पहला शिकार यही देश हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, द्वितीय विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री निम्न में से कौन सा था? करेक्ट आंसर है option number B, Winston Churchill. तो द्वितीय विश्व युद्ध यानी सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से किसका पुराना नाम कस्तुस्तुनिया था? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी, इस्तानबुल का पुराना नाम कस्तुस्तुनिया था। ये वीवीआई क्वेश्चन है, इसको आप नोट भी कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, नि-, अ, India, Indian Pitt's, अ, इंडिया इंडी-, इंडिपेंडेंट लीग की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? करेक्ट आंसर है हमारा option number D, Rash Behari Bose के द्वारा इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, कांग्रेस ने किसकी अध्यक्षता में भारत छोड़ो प्रस्ताव को प्रस्तावित किया था? करेक्ट आंसर है हमारा option number B, Abul Kalam Azad की अध्यक्षता में जो है भारत छोड़ो प्रस्ताव को प्रस्तावित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टी और ये आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन भी है। मुसलमानों को अंग्रेजी शिक्षा और आधुनिकीकरण की ओर ले जाने का श्रेय सर्वप्रथम किसे जाता है?
करेक्ट आंसर है हमारा option number C, sir Syed Ahmad Khan. तो मुसलमानों को अंग्रेजी शिक्षा और आधुनिकीकरण की ओर जो ले जाने का श्रेय जाता है वो सर सैयद अहमद खां की ओर को जाता है। इन्होंने मुसलमानों के शिक्षा और उनके रहन सहन की ओर बहुत बहुत ही बढ़िया काम इन्होंने किया है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा पेज नंबर 51 टू 60 का सेशन। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा फैलाओ। वीडियो को बिना फैलाए मत छोड़ो, क्योंकि और भी बच्चे इससे पढ़ के एग्जाम रेडी बनेंगे तो एक अच्छा कंपटीशन बनेगा। तो ये तो करना ही चाहिए। तो वीडियो ज़्यादा फैलाएं और अगर वीडियो अच्छा लगा है, चैनल को आप रेगुलरली विजिट करते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए बस इतना ही। अगली बार दोबारा से मिलते हैं आपके एक और नए लुसेंट के सेशन के साथ। Till then take care, bye bye and God bless you all.